चीन से पाकिस्तान जा रही प्रतिबंदित रसाइनों से बड़ी एक पूरी खेप जब्द कर ली है। ये भारत के लिए जितने बड़ी उपलब्दी है पाकिस्तान और चीन के लिए उतना ही बड़ा सरदर क्योंकि दुनिया के सामने चीन और पाकिस्तान की पोल खुल गई है। सुरक्षा एजन्सियों ने तमिलनाट के एक बंदरगा पर चीन से पाकिस्तान जा रही एक और खेब जब्द कर ली है। ये पहली बार नहीं है इससे पहले भी भारत ऐसा कर चुका है। बता दे जिस प्रदिबंदत रसाइन को भारत ने जब्द किया है उसका इस्तमाल और दंगा नियंत्रण एजन्टों द्वारा किया जाता है। दोस्तों भारत कहता है कि उन्होंने एक कारवाई किता है। आप चाहिए से पाकिस्तान जाने वाला कुछ ऐसा मेटीरियल है। जिसे बैंड कैमिकल कहा जाता है। विच कन भी यूज़ फर वैपन्स विचिज है। डूल ग्रेटूल यूजव उसको उन्होंने पकड लिए। दूश्मन है। लोग गिर जाते थे वह तबाई पाकिस्तान में आ रही थी मुझे यह बताएं पाकिस्तानी को ऐसी क्या जूरुत पड़गी इन चीजों को मंगवाने की वाम को रिलीव तो आप दे नहीं सकते हैं पता नहीं कितने क्रोड के वह कैमिकल होंगे इस तरह की चीज़ें तो पुरी दुनिया से जो है वो ट्रांस्फर होती है यह चैंगडू स्याचन ट्रेडिंग कंपनी है उसने यह बेचा और यह जा एक पाकिस्तान की रोहेल एंटरप्राइज़ इस एक डिफेंस अपलायर है उसके पास जा रही थी को पची सो किलो ग्रा कि इतिया कोई ऑपर यह जाते लेकिन आपको यह जान बचाई कि घाने कि बड़ी इंसानित की जान बचाई है उस शीप के बीच में क्या था आपको याद आज से कुछ साल पीछे आप चले जाएं पहुंदों था असों गैस बचाई जाती थी लोह की आगे लिए घृजए तबाई पाकिस्तान में आ रही थी मुझे ये बताएं पाकिस्तानी गॉवर्मेंट को ऐसी क्या जूरुत पड़गी इन चीजों को मंगवाने की ऐसी क्या जूरुत पड़गी की चीजें चाइना से हमारे इंपोर्ड की जाए चाइना नहीं सो अब देखें यह जो कंसाइनमेंट है इस तरह की चीजें तो पुरी गुनियां से जो है वो ट्रांसफर होती है यह चैंग्डू स्याचन ट्रेडिंग कंपनी है उसने यह बेचा और यह जा एक पाकिस्तान की रोहेल एंटरप्राइज इस डावल पिंडी बेस एक डिफेंस सप्लायर है उसके पास जा रही थी को फची सो किलोग्राम का यह एक सो तीन के करीव ड्रम थे जिन में यह चीजें जा रही थी एक चीज तो यह अब इंडिया कहता है जी कि यह जो कैमिकल है यह इंडिया की एक स्पोर्ट कंट्रोल डिस्ट के उपर है इसे बोलते हैं स्प अब कहा जा रहा है जिसे वो कहते हैं ना अगर वो यह कहते हैं कि इस शिप्मेंट के अंदर और कुछ ऐसा कैमिकल्स हैं अगर वो पाएगे तो फिर हम इसको इंटरनेशनल आम्स कंट्रोल रजीम के हवाले करेंगे और उनको बताएंगे कि यह क्या चीज यह है चीज अब अगर वो कह रहे हैं कि यह जो एक है एक वेसिकली कैमिकल है जिसको और्थो क्लोरो बंजारडीन कहते हैं आइठेंग वो पाकिस्तान की तरफ जा रहा है तो उससे यह पाकिस्तान जो है वो वैपन जफ मैस अश्रक्शन बना सकता है यह उन्दिया का मौकफ है ठीक है जी अ आपको पता है इंडियन ओशन के अंदर बहुत एक्टिव हुआ है ठीके जी और बेसिकली तो इंडिया प्रेगाम दे रहा है चाइना और पाकस्तान को कि इंडियन ओशन से जो कुछ भी गुजरेगा हम उस पर नज़र रखेंगे यह हमारी टेरिट्री यह दिस इस अ मैसेज तो चाइना और बाकस्तान लेकिन यह है कि अच्छा मैं अपनी गॉर्मिंट से सवाल करता हूं आपको क्या जरूरत थी ऐसी चीज़ें मंगवाने की कि आप देखें मेरी बात सुने अवाम को रिलीव तो आप दे नहीं सकते हैं पता नहीं कितने क्रोड के वो कैमिकल होंग है कि हम उनके पर शेल मारेंगे हम आसू गैस मारेंगे उनके ओपर या आपको यह डर है तो आप बिजली में रिलीव दो ना आम आदमी एक आम आदमी जो बीबी ती 30,000 पर बिल दे रहा है जिसके सेलरी 30,000 पर वह बचारा शेल ही खायेगा ना बाहिर सड़कों पी आएग हमारा शेप पकड़ लिया हमारे समान रोक लिए इंडिया ने इंडिया तो हमारा सा दुश्मनी करता हमें आगे नहीं निकलने देरा इस बार मैं इंडिया को एपिशेट करना चाहूंगा ऐसी चीज़ें अगर आपने पकड़ी है तो वेलन बूड पते हैं इससे इंसानिय यूट्यूब चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिए इसी परकार का भविस में वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपको इससे भी ज्यादा इंट्रस्टिंग इंट्रस्टिंग वीडियो भविस में देखने को मिलत प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल सोच टाइम्स को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों को साथ जरूर सेर कीजिए नमस्कार फ्री मिलेंगा अगले है कि अ कि